लखनऊ और अयोध्या मंडल में एनईटी फर्स्ट यानी कि निपुण असेसमेंट फर्स्ट परीक्षा संपन्न हो चुकी है। बाकी मंडलों में परीक्षा होना प्रस्तावित है। 21 नवंबर को महानिदेशक महोदय का एक पत्र जारी हुआ है, जिसमें पूर्व में प्रेषित मंडलवार परीक्षा की तिथियों को स्थगित कर दिया गया है। साथ में कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं। आइए एक एक करके इन निर्देशों को पढ़ा जाए। इसमें देखिए, जो पहला निर्देश है वो ये है कि सरल ऐप के संबंध में मंडलवार शिक्षकों को प्रशिक्षण प्रदान किए जाने के दृष्टिगत, यानी कि जो मंडलवार परीक्षाएँ होनी है एनईटी फर्स्ट की, उससे पहले क्या होगा कि शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। के दृष्टिगत एनईटी आकलन के संबंध में पूर्व में प्रेषित मंडलवार समय सारणी स्थगित की जा रही है। यानी कि इससे पहले जो मंडलवार तिथियाँ घोषित हुई थी एनईटी फर्स्ट करवाने की, उन्हें स्थगित करने का निर्णय लिया गया है कि पहले शिक्षकों का प्रशिक्षण करवाया जाएगा कि वो इस परीक्षा का आयोजन किस तरह से करेंगे और उसके बाद बाकी मंडलों में इस परीक्षा का आयोजन होगा। इसमें जो दूसरा निर्देश है वो ये है कि बरेली एवं झांसी मंडल में प्रस्तावित एनईटी आकलन पूर्व में निर्धारित आकलन दिनांक 23 नवंबर 2022 के स्थान पर अब दिनांक 25 नवंबर 2022 को आयोजित किया जाएगा। देखिए, बरेली और झांसी मंडल में जो एनईटी फर्स्ट आकलन परीक्षा होनी थी उसकी पूर्व में निर्धारित तिथि 23 नवंबर 2022 थी, लेकिन अब इसके स्थान पर यह परीक्षा 25 नवंबर 2022 को आयोजित होगी। इसमें तीसरा निर्देश है, अन्य अवशेष मंडलों में एनईटी के आकलन के संबंध में तिथियाँ पृथक से अवगत कराई जाएँगी। बरेली और झांसी मंडल का तो बता दिया गया है, इसके अलावा जो अवशेष मंडल हैं उनके लिए एनईटी आकलन के संबंध में जो तिथियाँ हैं उसके बारे में बाद में बताया जाएगा। इसमें जो चौथा निर्देश है वो ये है कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में एनईटी आकलन पृथक से आयोजित किया जाएगा। देखिए, जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय है उसमें भी एनईटी आकलन परीक्षा होनी है, लेकिन उसकी तिथियाँ और आयोजन के बारे में अलग से बताया जाएगा, जिसके संबंध में सुसंगत निर्देश पृथक से प्रेषित किए जाएँगे। और इसके बारे में बताया गया है कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में जो परीक्षाएँ होंगी वो अलग से होंगी और इसके बारे में अलग से बताया जाएगा। इसमें पांचवा निर्देश है कि बरेली एवं झांसी मंडल में एनईटी आकलन के संबंध में शिक्षकों का यूट्यूब के माध्यम से दिनांक 22 नवंबर 2022 को अपराह्न एक बजे से प्रशिक्षण आयोजित किया जा रहा है। देखिए, जैसा कि ऊपर बताया गया कि बरेली और झांसी मंडल में परीक्षा 23 तारीख को होनी थी, लेकिन अब इसे 25 नवंबर को कर दिया गया है। ये भी कहा गया था कि पहले शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा, उसके बाद परीक्षा होगी। तो इसी के आधार पर झांसी और बरेली मंडल में 22 नवंबर को, यानी कि आज अपराह्न एक बजे यूट्यूब सेशन के माध्यम से शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा और उसके बाद 25 नवंबर 2022 को बरेली और झांसी मंडल में यह परीक्षा आयोजित होगी। कृपया उक्तानुसार कार्यवाही सुनिश्चित की जाए और इसके लिए समस्त जनपदों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारीगण को और प्राचार्य जिला एवं प्रशिक्षण संस्थान को निर्देशित किया गया है कि इस निर्देश के अनुसार कार्रवाई कराना सुनिश्चित करें। तो हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आप तक साझा की गई, ये आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।